नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका स्टडी फॉर सिविल सर्विसेज में। वीडियो को पूरा देखिए, कोई भी आपका फीडबैक है, कोई सजेशन है, तुरंत वीडियो में कमेंट करके जरूर बताइए। अच्छा लगे तो वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिएगा। स्टडी फॉर सिविल सर्विसेज का कोई भी पेड ग्रुप अगर आपको ज्वाइन करना है तो सिर्फ 8564880530,9696066089,7523864455 यही नंबर है हमारे, सिर्फ जहां पे कॉल या WHATSAPP कर सकते हैं। इंस्टाग्राम पे हमारा पेज जरूर फॉलो कर लीजिएगा, study for civil dot services है। ट्विटर पे हमको जरूर फॉलो कर लीजिएगा, at the rate study for civils है। सारे क्वेश्चन अटेम्प्ट करिए और स्कोर अपना तुरंत कमेंट करके बताइए।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका स्टडी फॉर एग्जाम्स में। दोस्तों, वीडियो री एग्जाम के लिए जीएस सीरीज का यह तीसरा वीडियो है। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं, यूपीपीसीएस, बीपीएससी, उत्तराखंड पीसीएस सहित कई पेड कोर्स चल रहे हैं हमारे। अगर आप हमारा कोई पेड कोर्स ज्वाइन करना चाहते हैं तो ये दो नंबर दिए गए हैं, यहाँ पे आप कॉल या WHATSAPP कर जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। तो आइए आज की वीडियो शुरू करते हैं और देखते हैं आज का पहला प्रश्न। पहला प्रश्न है, हॉर्न ऑफ अफ्रीका में सम्मिलित नहीं है। आपके सामने चार देश दिए गए हैं, इनमें से कौन सा एक देश हॉर्न ऑफ अफ्रीका में शामिल नहीं है, आपको ये बताना है। तंजानिया, इरिट्रिया, इथोपिया, सोमालिया। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा ऑप्शन ए, तंजानिया जो है हॉर्न ऑफ अफ्रीका में सम्मिलित नहीं है। हॉर्न अफ्रीका में सम्मिलित जो देश हैं, जिबूती है, इरिट्रिया है, इथियोपिया है और सोमालिया है। यह जो देश हैं यह हॉर्न ऑफ अफ्रीका में शामिल है। तो इसका ऑप्शन ए जो हो जाएगा वह सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग। अगला प्रश्न है, नियंत्रक और महालेखा परीक्षक के कर्तव्य और शक्तियों का वर्णन संविधान के किस अनुच्छेद में किया गया है? आपके सामने चार ऑप्शन है, अनुच्छेद 148, अनुच्छेद एक सौ उनचास, अनुच्छेद 150, अनुच्छेद 151। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा आपका ऑप्शन बी, अनुच्छेद एक सौ उनचास में जो है नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक के कर्तव्य एवं शक्तियों का वर्णन किया गया है अनुच्छेद एक सौ उनचास में। तो इसका ऑप्शन बी जो हो जाएगा वह सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग। निम्नलिखित में से कौन सी एक ठंडी जलधारा है? आपके सामने चार जलधाराएं दी गई हैं, इनमें से कौन सी एक ठंडी जलधारा है आपको ये बताना। हम्बोल्ट, एल नीनो, पूर्वी ऑस्ट्रेलिया की जलधारा, अलास्का की जलधारा। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा आपका ऑप्शन ए, हम्बोल्ट जो है यह एक ठंडी जलधारा है और हम्बोल्ट जो है यह प्रशांत महासागर में बहने वाली ठंडी जलधारा है। बाकी तीनों जो है एल नीनो, पूर्वी ऑस्ट्रेलिया की जलधारा और अलास्का जो है, ये तीनों जो है वह गर्म जलधाराएं हैं। इसका ऑप्शन ए जो हो जाएगा वह सही हो जाएगा। अगला, चौथी पंचवर्षीय योजना का कार्यकाल क्या था? आपके सामने चार ऑप्शन दिया गया, ऑप्शन पढ़ लीजिए। इसका जो सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा आपका ऑप्शन ए, उन्नीस सौ उनहत्तर से उन्नीस सौ चौहत्तर तक जो है वह चौथी पंचवर्षीय योजना का कार्यकाल था और यह पंचवर्षीय योजना जो गाडगिल फॉर्मूले पर आधारित थी। और इसी कार्यकाल में जो है चौदह बैंकों का राष्ट्रीयकरण और श्वेत क्रांति की शुरुआत चौथी पंचवर्षीय योजना के अंतर्गत की हुआ था। तो इसका ऑप्शन ए जो हो जाएगा वह सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग।
काली नदी से तीस्ता नदी तक का हिस्सा हिमालय कहलाता है। कुमायूं, पंजाब, नेपाल, असम। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा आपका ऑप्शन सी, नेपाल हिमालय का जो हिमालय कहा जाता है वह काली नदी और तीस्ता नदी के बीच का हिस्सा। कुमायूं हिमालय जो है वह सतलज और काली नदी के बीच के भाग को जो है कुमायूं हिमालय कहा जाता है। पंजाब हिमालय का जो क्षेत्र है वह सिंधु और सतलज के बीच का जो क्षेत्र है वह पंजाब हिमालय है। असम हिमालय का जो क्षेत्र है वह तीस्ता नदी और दिहांग नदी के बीच का जो क्षेत्र है वह असम हिमालय के अंतर्गत आता है। तो इसका ऑप्शन सी जो हो जाएगा वह सही हो जाएगा, ऑप्शन सी नेपाल हिमालय। तीस्ता नदी और काली नदी के बीच का जो हिस्सा है वह नेपाल हिमालय कहलाता है। अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग। नवंबर 2022 में किस देश की संसद ने भारत के साथ मुक्त व्यापार समझौते को मंजूरी दी है? America, Saudi Arab, Australia, Japan. तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा आपका ऑप्शन सी, ऑस्ट्रेलिया देश की संसद ने जो है भारत के साथ मुक्त व्यापार समझौते को मंजूरी दी है। और यह समझौता जो है 22 दिसंबर 2022 से 22 दिसंबर 2022 से यह समझौता लागू हो चुका है। तो इसका ऑप्शन सी जो हो जाएगा वह सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग। भारत सरकार द्वारा नियुक्त राष्ट्रीय आय समिति उन्नीस सौ उनचास के अध्यक्ष कौन थे? आपके सामने चार ऑप्शन दिया गया है, ऑप्शन पढ़ लीजिए। इसका जो सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा आपका ऑप्शन डी, पीसी महालनोबिस के अध्यक्षता में जो है भारत सरकार ने उन्नीस सौ उनचास में राष्ट्रीय आय की समिति का गठन किया था और इसके जो अध्यक्ष थे वह पीसी महालनोबिस थे। और इस समिति ने जो है 1950 में, उन्नीस सौ इक्यावन में यह रिपोर्ट अपनी सौंपी थी। उन्नीस सौ इक्यावन में इस समिति ने अपनी रिपोर्ट सौंपी थी। तो इसका ऑप्शन डी जो हो जाएगा वह सही हो जाएगा, पीसी महालनोबिस। अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग। जैव विविधता को मापने के गणितीय सूचकांकों में जो स्थानीय माप मापन में औसत प्रजातियों की विविधता को दर्शाता है, आपको ये बताना इसमें कौन सा आंसर सही है। इसका जो सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा आपका A, alpha index. Alpha index जो है वह स्थानीय मापन में जो है औसत प्रजातियों की विविधता को दर्शाता है। यह प्रश्न जो है अभी भी वन दरोगा में बिल्कुल सेम पूछा गया था, इस यह आगे भी पूछा जरूर जा सकता है, तो इसको आप लोग जरूर याद रखिएगा। इसका ऑप्शन ए जो हो जाएगा वह सही हो जाएगा। अगला केल्विन मात्रक है ताप का, शक्ति का, उष्मा चालकता का, त्वरण का। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा आपका ऑप्शन ए, ताप का। केल्विन जो है वह ताप का मात्रक है। शक्ति का एसआई मात्रक जो होता है वह आपका वाट होता है और उष्मीय चालकता का जो एसआई मात्रक होता है वह आपका वाट प्रति मीटर प्रति केल्विन होता है, वाट मीटर प्रति केल्विन होता है। और त्वरण का जो मात्रक होता है वह मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर होता है, मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर त्वरण का मात्रक होता है। अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग।
रुपए का प्रतीक जो आप लोग स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे, यह प्रतीक किसने बनाया था? उदय कुमार, अशोक कुमार, नीतीश भार्गव या इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा आपका ऑप्शन ए, उदय कुमार ने यह रुपए का प्रतीक चिन्ह बनाया था। तो इसका ऑप्शन ए जो हो जाएगा वह सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग। निम्नलिखित में से किस राज्य में पंचायती राज्य प्रणाली जो है लागू नहीं है? नागालैंड, सिक्किम, गोवा, हिमाचल प्रदेश। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका option A, sorry option A Nagaland में जो है पंचायती राज प्रणाली लागू नहीं है। बाकी जो है सिक्किम, गोवा, हिमाचल प्रदेश में पंचायती राज लागू है। पंचायती राज जो है तीन राज्यों में लागू नहीं है। कौन कौन से हैं? नागालैंड हो गया आपका, मेघालय हो गया और मिजोरम। ये तीन राज्यों में जो है पंचायती राज प्रणाली लागू नहीं है। तो इसका ए ऑप्शन जो हो जाएगा वह सही है। अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग। टोकोफेरॉल विटामिन का रासायनिक नाम है। आपके सामने चार विटामिन दिए गए हैं, vitamin E, vitamin K, vitamin H, vitamin D. तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वह आपका हो जाएगा ऑप्शन ए, विटामिन ई का जो रासायनिक नाम है वह टोकोफेरॉल है। ऑप्शन ए जो हो जाएगा सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग। बखिरा पश्चिम विहार उत्तर प्रदेश के किस जिले में स्थित है? बखिरा पश्चिम विहार जो है किस जिले में आपको ये बताना है? गोंडा, लखनऊ, संत कबीर नगर, मेरठ। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा आपका ऑप्शन सी, संत कबीर नगर में। बखिरा पश्चिम विहार जो है एक रामसर साइट है और यह जो किस राज्य में, किस जिले में स्थित है? तो यह संत कबीर नगर जिले में स्थित है उत्तर प्रदेश के। इसका ऑप्शन सी जो हो जाएगा वह सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग। जरी जरदोजी एक जिला एक उत्पाद के अंतर्गत किस जिले का उत्पाद है? अमेठी, बागपत, बदायूं, बलिया। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा आपका ऑप्शन सी, बदायूं का उत्पाद है जरी जरदोजी, एक जिला एक उत्पाद के अंतर्गत। और अमेठी का उत्पाद जो है वह मूंज उत्पाद है, बागपत का होम फर्निशिंग है और बलिया का जो है वह बिंदी है। इसका ऑप्शन सी जो हो जाएगा वह सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग। वैश्विक भूखमरी सूचकांक 2022 में भारत की रैंक क्या है? आपको ये बताना है। निन्यानवे, एक सौ सात, एक सौ एक, एक सौ दो। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा आपका ऑप्शन बी 107। ग्लोबल हंगर इंडेक्स जो है 121 देशों में भारत की जो रैंकिंग थी वह 107 थी। अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग। भारत आने का सही क्रम है। चार विदेशी यात्री दिए गए हैं, इनका जो है सही कालानुक्रम में व्यवस्थित करना है। कौन सा ऑप्शन सही है? आप लोग ऑप्शन पढ़ लीजिए। फायान, इत्सिंग, मेगास्थनीज, वेनसांग। तो इसमें जो है फायान जो है, फायान यह चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल में आया था और यह जो है तीन सौ निन्यानवे से चार सौ इकतालीस ईस्वी तक जो है भारत में रहा था। बात करते हैं इत्सिंग की, तो यह चीनी यात्री था और यह जो है छः सौ पचहत्तर ईस्वी में भारत में आया था। इत्सिंग जो है इत्सिंग जो है चीनी यात्री था और ये छह सौ पचहत्तर ईस्वी में आया था भारत। बात करते हैं मेगस्थनीज की, तो मेगस्थनीज जो है वह चंद्रगुप्त मौर्य के शासनकाल में आया था, वह 305 ईसा पूर्व में। और बात करते हैं ह्वेनसांग की, तो ह्वेनसांग जो है यह हर्षवर्धन के कार्यकाल में आया था और यह जो है छः सौ उनतीस से छः सौ तिरालीस ईस्वी तक भारत में रहा था। तो इसके अनुसार जो है आपका ऑप्शन सी सही हो जाएगा, तीन एक चार दो, इसका ऑप्शन सी जो हो जाएगा वह सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग, कृषि वर्ष कब से कब तक होता है? आपके सामने चार ऑप्शन दिया गया, ऑप्शन पढ़ लीजिए। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा आपका ऑप्शन ए, एक जुलाई से तीस जून तक जो है का जो टाइम पीरियड होता है यह कृषि वर्ष कहलाता है। और वित्तीय वर्ष जो कब से कब से कब तक होता है, तो यह जो है एक अप्रैल से इकतीस मार्च तक जो है वित्तीय वर्ष होता है। कृषि वर्ष जो होता है वह एक जुलाई से तीस जून तक होता है, एक वित्तीय वर्ष, एक कृषि वर्ष। अगला देखते हैं, इसका ऑप्शन ए जो हो जाएगा वह सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग, टोडा एक जनजाति है जो निवास करती है अरावली पहाड़ियों पर, हिमाचल प्रदेश में, नीलगिरी पहाड़ियों पर, विंध्याचल पहाड़ियों पर। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा आपका ऑप्शन सी, नीलगिरी की पहाड़ियों पर जो है वह टोडा जनजाति पाई जाती है। इसका ऑप्शन सी जो हो जाएगा वह सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग, में से कौन जी ट्वेंटी के लिए भारत का विशेष आमंत्रित अतिथि देश नहीं है? आपके सामने चार देशों के नाम दिए गए हैं, बांग्लादेश, मिस्र, मॉरिशस, श्रीलंका। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा आपका ऑप्शन डी, श्रीलंका। श्रीलंका जो है वह भारत का विशेष आमंत्रित अतिथि देश नहीं है। भारत की अध्यक्षता में जो है वह जी ट्वेंटी की बैठक आयोजित की जा रही है और इसमें जो है अतिथि देश जो है, भारत ने अतिथि देशों के रूप में जो है बांग्लादेश, मिस्र, Mauritius, Netherland, Nigeria, Oman, Singapore, Spain और यूएई को जो है आमंत्रित किया है। इसका ऑप्शन डी जो हो जाएगा वह सही हो जाएगा, श्रीलंका इनमें शामिल नहीं है। अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग, पंचायतों का गठन किस अनुच्छेद में है? उनतालीस, चालीस, इकतालीस, बयालीस। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा आपका ऑप्शन बी, अनुच्छेद चालीस। भारतीय संविधान के अनुच्छेद चालीस में राज्यों को पंचायतों का गठन करने का निर्देश है। ऑप्शन सी जो हो जाएगा, ऑप्शन बी जो हो जाएगा वह सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग, निम्नलिखित में से सही मिलान करना है। आपके सामने इनको जो है इनके राजधानियों के राजवंशों को उनकी राजधानियों के साथ सुमेलित करना है। चोल की जो राजधानी थी वह आपकी तंजौर थी। चोर वंश की जो राजधानी थी वह तंजौर थी। पांड्य की जो राजधानी थी वह आपका मदुरई थी। चेर की जो राजधानी थी वह आपकी वांची थी और पल्लव की जो राजधानी थी वह कांचीपुरम थी। यानी दो दो, चार, एक, तीन। तो इसका ऑप्शन सी जो हो जाएगा वह सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग, भारत में अस्थायी भू राजस्व व्यवस्था को 1973 में प्रारंभ किसने किया था? Lord John Shore, Lord Clive, Lord Cornwallis, Warren Hastings. तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा आपका ऑप्शन सी, लॉर्ड कॉर्नवालिस ने जो है भारत में अस्थायी भू राजस्व व्यवस्था को 1973 में प्रारंभ किया था और यह इसे जो है बंगाल, उड़ीसा, बिहार में जो है लागू किया गया था। इसका ऑप्शन सी जो हो जाएगा वह सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग। कर्क रेखा निम्नलिखित में से किस राज्य से नहीं गुजरती है? मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, त्रिपुरा, झारखंड। तो कर्क रेखा जो है भारत के आठ राज्यों से गुजरती है और उनमें जो है उत्तर प्रदेश शामिल नहीं है। राज्य कौन कौन से हैं आपका इसमें जो हो जाएगा गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम। यह जो है आठ राज्यों से कर्क रेखा गुजरती है और उत्तर प्रदेश से नहीं गुजरती है। इसका ऑप्शन बी जो हो जाएगा वह सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग। काशी लालिमा निम्नलिखित में से किस फसल की किस्म है? गाजर, भिंडी, प्याज, टमाटर। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा आपका ऑप्शन बी, भिंडी की जो है यह किस्म है काशी लालिमा। और भिंडी की और किस्में जो हैं वह आपका पराभनी क्रांति है, अर्का अभया है, अर्का अनामिका। ये जो फसलें जो हैं यह ये किस्में जो हैं वह भिंडी की किस्में हैं। अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग। संगीत नाट्य नाटक अकादमी के अनुसार जो है भारत में कितने शास्त्रीय नृत्य हैं? आठ, नौ, बारह, सात। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा आपका ऑप्शन ए आठ। संगीत नाटक अकादमी के अनुसार जो है भारत में कुल शास्त्रीय नृत्यों की संख्या जो है वह आठ है। इनमें कौन कौन से हैं? भारतनाट्यम, भरतनाट्यम, कथक, कथकली, कुचिपुड़ी, ओडिसी, मणिपुरी, मोहिनीअट्टम और सत्रिया। यह जो आठ भारत में शास्त्रीय नृत्य हैं संगीत नाट्य अकादमी के अनुसार। दोस्तों आज की वीडियो में समाप्त करते हैं। आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।